दोस्तों आप सभी इमली सीरियल तो देखी रहे होंगे जो कि इन दिनों दर्शकों द्वारा खोब देखा जा रहा है जहां हमें इस सीरियल में एक से बढ़कर एक अलाकार देखने को मिल रहे हैं जो अपनी आक्टिंग की दमदार भूमिका से इस सीरियल को हिट बना रहे है तभी तो दर्शक भी इनके इन किरदारों को काफे जादा पसंद कर रहे हैं जिसके चलते इन्हें एक नई पहचान भी मिली है तभी तो ये काफे जादा फेमस भी हो रहे हैं लेकिन आपको बता दे इस सीरियल में काम करके सीरियल के कलाकारों की किसमत भी बतली है जहां इ चानते हैं हमारे इस वीडियो के जरीए नंबर वशन फैमान खान सब्सें पहले बात करते हैं से मीं आर्य को को इनकी आक्टिंग और पसनल्टी काफे जादा पसंद आती है जिससे ये कहना गलत नहीं होगा कि इस सीरियल ने ही इनकी किस्मत बदल दी है इस लिस्ट के दूसरे नमबर पर बात करते हैं इस सीरियल में इमली का करदा निभा रही अभिनेतरी सुम्बल तौकीर की जो की अपने इस सीरियल से इतनी जादा फेमस हो चुकी है कि आज इनहीं किसी पहचान की जरुवत नहीं है वहीं आपको बता देए ये टीवी की हायस्ट पेड आक्टरस में गिनी जाने लगी है जी हाँ ये अपना नाम हायस्ट टीवी पेड आक्टरसेस पर शुमार करवा चुकी है तीसरे नमबर पर बात करते हैं अभिने त्री मयूरी देशमुकी जो इस सीरियल में मालनी का किरदा निभाते हुए नजरा रही है जहां ये अपने इस किरदार से दर्शकों का खुब मनोरंजन कर रही है वहीं दर्शक भी इनके इस किरदार को अपना प्यार दे रहे हैं तभी तो इन्हें इस सीरियल से काफ़े जादा फे मिल रहा है जिसके चलते इन्हें एक से बढ़कर एक नई प्रोजेक्ट में काम करने का मौका मिल रहा है और इसलिए ये कहना गलत नहीं होगा कि इनकी किस्मत बदल रही है इस लिस्ट के चौते नंबर पर बात करते हैं अभी नीता मनस्वी वशिष्ट की जो इस सीरियल में आदित्या का करदार निभाते हुए नजरा रहे है जहां भले ही इन्हें इस सीरियल में आदित्या का करदार निभाते हुए कम ही दिन हुए हो लेकिन इतने कम दिनों में भी इन्होंने इतनी ज़ादा पॉपलार्टी प्राप्त की है कि इन्हें आज हर को इस सीरियल के बदौलत जोनता है भले ही ये पहले कई सीरियल में नजर आ चुके है लेकिन पॉपलाइटी तो इन्हें इस सीरियल से ही मिली है तब ही तो इनके किस्मत बदली हुई सीन नजर आ रही है तो दोस्तो आप इमली सीरियल के इन सितारों में से किसके सबसे बड़े फैन है हमें अपनी राई कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें